माविवान जी किचिन में आपका स्वागत है आज मैं ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो बड़ी इजी और तरीके से बनती है और टेस्टी भी बहुत बनती है तो अब हम बताएंगे आपको कि हमें क्या बनाना है तो हमने यह लिए रोटिया जो हमारे घर में बच जाती है एस्टर बन जाती है उनका हम कैसे उपयोग कर सकते हैं वह मैं लेकर आई हूँ ऐसे भी बहुत ही टेस्टी नास्ता बचे हुई रोटियों का तो सबसे पहले हम इसके फीलिंग बनाने के लिए तो हम रोटियों को अभी कर देते हैं साइड में मैंने लिए है यह मीडियम साइड के चार आलू मैंने बॉल कर लिए थे और गरम में ही मैंने इनको मैस कर लिया है तो अभी हम इसमें फीलिंग बनाने के लिए मैं इसमें डालूँ यह मसाले वह मैं आपको बताती हूं, तो अभी मैं इसमें डालूंगी ये प्याच, मैंने एक प्याच बारीक काटके रख ली है, उसको एड कर देती हूं, और थोड़ा सा इस्पैस से बनाने के लिए मैं इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च एड कर दूंगी, आप अपने टेस्ट के अकौर जैसा खाएं और थोड़ी सी मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर लिया है, और यह है, आदा चमास सोंफ, भू भी एड कर दूंगी, यह भूना जीरा मसाला है, भू भी मैंने इसमें एड कर दिया है, और अभी मैं इसमें डालूंगी नमक, और अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया, हरा धनिया तो बहुत ही अच्छा लगता है, और अब हम इस सारी फिलिंग्स को मैस कर लेंगे, तो हमारी फिलिंग्स बनकर बिल्कुर तयार है, अब हम इसको साइड में कर देंगे, और अब हम लेंगे रोटियां, यह रोटियां हैं, इनको हम एक रोटि में से हम दो पीस करेंगे, इस तरह से, हम इस तरह क्याची से काट लेंगे, आप चाहें तो चाकू की बंदश से भी काट सकते हैं, ऐसे हम और भी काट के रख लेंगे, तो देखिए फ्रेंट्स मैंने यह रोटियां कट करके रख ली हैं, अब हम इस तरह से रोटि लेंगे, और इसमें हम टमाटो सॉस लगा देंगे, यह बिल्कुल ओप्सनल है, आप चाहें तो लगाएं, ना चाहें तो न लगाएं, पर इससे थोड़ा से टेस्ट बढ़ जाता है, इसलिए हमने इस तरह लगा लिए, और अभी हम इसमें जब आलू की फीलिंग है, उसको इस तरह से फैला देंगे, थोड़ा थोड़ा ही भरना है, जादा नहीं, यह इतना बहुत है, और इसमें हम थोड़ा सा टेस्ट और लाने के लिए, मैंने यह पनीर लिया था, और इसको मैंने किसके रख लिया था, तो इस तरह से हम पनीर भी एड़ कर देंगे, और इस रोटी को हम इस तरह पलट देंगे, और अभी हम ऐसे ही बना के और भी रख लेंगे, तो प्रेंस मैंने यह सारी भर के रख ली है, यह मेरी चार रोटीयों के बनी हुए हैं, और अब मैं लूँगे एक बॉल, बॉल में मैं डालूँगी यह, आदा कटोरी बेशन, बेशन में मैं थोड़ी सी अजुआइन इस तरह करके डाल दूँगी, थोड़ा सा नमक, यह चिली फिलेक से इसको भी डाल दूँगी, और खुब सारा हरा धनिया, अब इसको मिक्स कर लूँगे, तो अब हम थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डालते हुए इसका पेश्ट बना लेंगे, ना ज़्यादा मुझे पतला रखना है, और ना ही ज़्यादा थिक रखना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालके मैं इसको अच्छे से मैस कर लूँगी, यह हमारा घोल तयार हो गया, अब इसमें मैं बिल्कुल थोड़ा सा बेकिंग सोड़ा डाल दूँगी, और अब हमें इसको फिर से मिक्स कर लूँगी, थोड़ा थिक लग रहे हैं, बस इतना सा पानी डालके यह हमारा तयार हो गया है, अब हम चलेंगे, गैस की तरफ, तो मैंने कडाई पहले से रख दीती, इसमें ओल भी डाल दिया था, तो अब मैं इसमें इस तरह से यह रोटियों को ड्रिप कर लूँगी, और इसका एश्ट्रा है, एकदम इस तरह निकालके और धीरे से इसमें राप दूँगी, एक साथ मैं दो डाल दूँगी, अच्छे से भरके, और अभी ग्राउन होने तक सेंक लूँगी, देखें प्रेंस, कितने अच्छे से यह फूल रहे हैं, बहुत ही टेश्टी बनने वाला है यह नास्ता, आप भी ट्राय करना, और इनका सेब देखिए बिलकुल, समोसों की तरह है, आप इनको रोटी का समोसा भी कह सकते हैं, रोटी के पकोड़े भी कह सकते हैं, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए, तो लाइक, सेयर करें, और सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें, और कमेंट करके जरूर बताएं, कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी, तो देखिए इनको मैं पलट पलट के, और मीडियम फिलम पे, बिलकुल कब नहीं रख हो जाएगा, मीडियम में हम इनको ब्राउन होने तक, ऐसे ही सेक लोंगी, देखिए बैंट मेरे बहुत ही अच्छे सिख चुके हैं, अब हम इनको एक पिसू पेपर लागा के, इसको निकार लेंगे, इससे की इनका ओयल जो थोड़ा बहुत है, वो निकल जाएगा बाहर, और ऐसे ही हम और सारे भी सेक के तयार कर लेते हैं, देखिए बैंट मैंने सारे सेक के रख लिए हैं, आपको अब भी आपको सेर्प करके बताऊंगी, तो देखिए फ्रेंट हैना टेश्टी नास्ता, हमारी रोटी अभी बेकार नहीं गई, हमारा नास्ता भी बन गया, किसी के साथ भी आराम से हिनास्ते का आनंद ले सकते हैं, और अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ, थेंक यू